नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। देखिए, आज हम बात करेंगे इस वीडियो में छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग के जिलों के सभी जिलों के जो अभ्यर्थी हैं इनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि 400 पदों पर जवानों की नई भर्ती होगी आपकी। इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको प्रूफ के साथ मैं दिखाऊंगा। साथ में आपको 12 जून को बीएड और डीएलएड परीक्षा जो जितने भी कैंडिडेट देंगे आप सभी पता है कि 12 जून को होगा, उससे संबंधित हम बात करेंगे कुल कितने फॉर्म भरे गए, कुल कितनी सीटें हैं, कि पिछले बार कितने फॉर्म भरे गए थे, सारी जानकारी आपको प्रूफ के साथ, सबूत के साथ दी जाएगी। एक कोई भी फेक जानकारी आपको नहीं दी जाएगी। तो आप वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहिए, लास्ट तक आप वीडियो देखिएगा। वीडियो लास्ट तक देखने के बाद यदि आपको अच्छा लगता है वीडियो तो आप लाइक कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं यदि इस तरह की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर सकते हैं ताकि हर कोई तक यह जानकारी पहुंच सके। साथ में यदि आप बीएड डीएड की रीजनिंग की तैयारी करना चाहते हैं, बीएड डीएड की परीक्षा की आपको पता है सामान्य मानसिक योग्यता के तीस नंबर प्रश्न आते हैं। साथ में यदि आप हिंदी व इंग्लिश के भी चाहते हैं दस दस नंबर तैयारी करना तो आप बताइएगा, मैं उसका वीडियो अभी तीन से चार दिन प्रैक्टिस सेट के रूप में आपको लगा दूंगा। बाकी आपका रीजनिंग का चल रहा है प्रैक्टिस सेट के रूप में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ जाकर आप रीजनिंग प्रैक्टिस set video playlist के नाम से जाकर आप देख सकते हैं सारे वीडियो मेरे, ठीक। उसमें प्रीवियस ईयर पेपर आपको कराए गए हैं, वहाँ से आप समझ सकते हैं। चलिए वीडियो यहीं से शुरू करते हैं। चलिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं बस्तर संभाग के जो अभ्यर्थियों के लिए जो 400 पदों पर जवानों की भर्ती होगी उसके लिए। देखिए आपका तीन छः दो हज़ार बाईस आज ही के आपके दैनिक भास्कर के पेपर में आया हुआ है। इसका जो है पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप में आपको सभी जितनी भी जानकारी यहाँ मैं दूंगा सारी का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाकर ज्वाइन हो जाइए, आपको सारी जानकारी वहाँ मिल जाएगी प्रूफ के साथ। आगे देखिए यहाँ बस्तर के बस्तर के लिए वहीं के 400 जवान भर्ती करेगी सीआरपीएफ। कौन करेगा? सीआरपीएफ, केंद्रीय रिजर्व आपका जो पुलिस फोर्स है वो आपका भर्ती करेगी। आठवीं पास भी जाएंगे, मतलब इसके लिए योग्यता क्या होगी आपकी? आठवीं पास होगी। यहाँ साफ साफ बताया गया है कि जहां नक्सल ज़्यादा वहां के युवा होंगे शामिल। तो सबसे ज़्यादा नक्सली क्षेत्र कौन है बस्तर संभाग में आपका? सुकमा, बीजापुर और दंतेवाड़ा, ठीक। तो ये जो तीन जिले हैं यहाँ देखिए आपको बताया गया कि दक्षिण बस्तर के तीन जिलों दंतेवाड़ा, बीजापुर और सुकमा जिले, जो इन तीन जिलों हैं, इन तीन जिलों में यह भर्ती आपकी कराई जाएगी। यहाँ बताया गया है कि पहली बार सीआरपीएफ में ऐसा होगा कि आपका 400 जवानों पर भर्ती होगी, जिसके लिए आपका उसी जिले के अभ्यर्थी केवल जाएंगे, मतलब दंतेवाड़ा, बीजापुर और सुकमा जिले के अभ्यर्थी होंगे। इसके लिए केंद्र सरकार से मंजूरी मंजूरी आपकी मिल जा मिली जा चुकी है। इसके लिए जो आवेदन आपका केंद्र सरकार के पास भेजा गया था, पिछले साल से ही ये भेजा गया था कि यहीं के युवाओं की भर्ती कराना है, तो उसका आपका मंजूरी दे दिया गया है। केंद्र ने लिया फैसला, यहाँ बताया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में बुधवार को केंद्रीय मंत्री मंडल की बैठक हुई। इसमें गृह मंत्रालय ने इस प्रस्ताव की मंजूरी दे दी गई। इसमें कहा गया कि गृह मंत्रालय ने दक्षिण छत्तीसगढ़ के तीन जिलों बीजापुर, दंतेवाड़ा, सुकमा से सीआरपीएफ कांस्टेबल सीआरपीएफ कांस्टेबल सामान्य सेवा के 400 उम्मीदवारों की भर्ती के लिए जरूरी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में छूट भी मांगी गई थी। इसमें आठवीं कक्षा उत्तीर्ण युवाओं को शामिल किए जाने का भी प्रस्ताव रखा गया है। यह कहा गया है कि भर्ती के बाद इन्हें ओपन स्कूल से दसवीं की पढ़ाई करवा ली जाएगी। इस आधार पर कैबिनेट ने यह प्रस्ताव मंजूरी दे दी है। मतलब आपको पहले इसकी भर्ती जो होती थी वो दसवीं पास अभ्यर्थी केवल इसमें जाते थे, लेकिन इसमें दो सा, दो साल के पढ़ाई की आपको छूट दी जा रही है। बस्तर संभाग के दंतेवाड़ा, सुकमा व जो आपका तीन जिले हैं, ठीक ना, उन जिलों के अभ्यर्थियों के लिए, तो वो आपकी आठवीं पास भी अभ्यर्थी हैं तो उसमें पूरी तरह से योग्य होंगे उसके लिए, ठीक। तो आप, आपका इसका जल्द ही आवेदन भराया जाएगा। तो यदि यदि आप बस्तर संभाग के अभ्यर्थी हैं, ठीक ना, इन तीन जिलों के, तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि 400 पदों पे जल्द ही आपकी भर्ती होगी, वो भी सीआरपीएफ के। तो आप यदि जवान के भर्ती में जाना चाहते हैं डिफेंस के क्षेत्र में, तो आपके लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी है। तो यही आपको इस वीडियो में देना था पहली जानकारी। अब चलिए हम डीएड बीएड के बारे में बात करते हैं। अगली जानकारी भी यदि हम बात करें तो आपका देखिए दैनिक भास्कर तीन छः दो हज़ार बाईस, मतलब आज ही के पेपर में आया हुआ है। यहाँ साफ साफ आपका बताया गया है कि शिक्षक बनने का क्रेज 12 जून को प्रवेश परीक्षा होगा, डीएलएड के लिए ज़्यादा मिले आवेदन। यहाँ बताया गया है कि बीएड के लिए आपका जो है बीएड की चौदह हज़ार सीटों के लिए डेढ़ लाख फॉर्म पिछले बार उनहत्तर हज़ार ने दी थी परीक्षा। तो पिछले बार कितने फॉर्म भरे गए थे आपका उनहत्तर हज़ार, और इस बार फॉर्म भरे गए हैं डेढ़ लाख, मतलब एक सौ पचास हज़ार। कितने? एक सौ पचास हज़ार इस बार, और पिछले बार उनहत्तर हज़ार। तो पिछले बार से डबल से ज़्यादा फॉर्म भरा गया है। एक बात आप ध्यान दीजिएगा, पिछले बार से दोगुना से भी ज़्यादा फॉर्म आपका भराया जा चुका है, इस बार भरा गया है, ठीक। तो इसके पीछे कहीं ना कहीं एक कारण है कि आपका मतलब एक कार्य भी है कि इस बार फ्री में आवेदन आपका कराया जा रहा था, कोई भी शुल्क नहीं लग रहा था, इस वजह से भी कुछ आवेदन ज़्यादा मिले हैं, लेकिन उस उसके वजह से इतना डबल आवेदन नहीं मिलता। उसके साथ साथ कैंडिडेट भी इस साल करने वाले ज़्यादा हैं, इसको आप समझ लीजिएगा। तो यहाँ देखिए आपका बताया गया है कि पिछले कुछ वर्षों से बीएड की मांग बढ़ी है, ठीक ना, इसमें क्रेज ज़्यादा हुआ है। 140 कॉलेज हैं बीएड के, ठीक ना, जिसमें चौदह हज़ार सीटें हैं। कितने सीटें हैं आपका? चौदह हज़ार सीटें हैं, और राज्य में करीब छः सौ से अधिक सेंटर केंद्र आपके बनाए जाएंगे बारह जून को जो परीक्षा होगा उसके लिए। तो इस बार आपको यदि गवर्नमेंट सीट पाना, गवर्नमेंट सीट के तो बहुत ही कम कॉलेज हैं आपके, तीन कॉलेज शायद है, लगभग तीन कॉलेज है आपका गवर्नमेंट, ठीक ना, सरकारी बीएड कॉलेज, बाकी तो सभी प्राइवेट बीएड कॉलेज हैं, ठीक ना। तो यदि प्राइवेट बीएड कॉलेज में भी आपको एडमिशन पाना है तो आपको अच्छा नंबर इस बार लाना पड़ सकता है, ठीक ना, अच्छा नंबर लाना पड़ेगा, क्योंकि लेवल थोड़ा सा पिछले साल की अपेक्षा मेरिट आपका जो है बढ़ने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कैंडिडेट इस साल हैं फॉर्म भरने वाले, बीएड में भी साथ में डीएड में भी। यहाँ देखिए पिछले साल बारहवीं के आधार में बटी थी डीएड की सीटें। पिछले बार क्या हुआ था, पचास हज़ार लगभग आवेदन आपका भराया गया था डीएड के लिए, और डीएड के लिए जो सीट है आपका वो यहाँ बताया गया है डीएड के लिए लगभग साढ़े छः हज़ार सीटें हैं, छः हज़ार पाँच सौ सीट है आपका डीएड के लिए, चौदह हज़ार पाँच सौ है बीएड के लिए। तो इसमें देखिए पिछले बार जो है आपका डीएड के लिए पचास हज़ार आवेदन मंगाए गए थे, फिर भी आपका पूरी सीट नहीं भरा गया था, ठीक ना, डीएड में नहीं भरा था, जिसके वजह से आपका बारहवीं में जो आपका परसेंट आया था उसी परसेंट के आधार पर काउंसलिंग में ले लिया गया था, जो प्रवेश परीक्षा नहीं दिया था उसको भी। लेकिन इस बार इसका भी जो है डीएड का भी इससे ज़्यादा कैंडिडेट ने आवेदन किया है, तो दोनों में परीक्षा देने वाले कैंडिडेट ज़्यादा होंगे। अब कितने ज़्यादा होते हैं तो परीक्षा के दिन ही आपका पता चलेगा कि इतना फॉर्म भराया है तो कितने कैंडिडेट उपस्थित होते हैं। परीक्षा के दिन जिस प्रकार से कैंडिडेट उपस्थित होंगे, अभ्यर्थी जितने ज़्यादा उपस्थित होंगे उसके हिसाब से आपका पता चलेगा कि इस बार कितने नंबर पर आपका जा सकता है बीएड का कटअप जो है, ठीक ना, मतलब कितने नंबर वालों को मिल, मिलेगा कॉलेज, ये पता आपको परीक्षा के बाद चलेगा। जैसे अभ्यर्थी उपस्थित होते हैं उसके साथ ही आपको पता चलेगा उसके हिसाब से, और आपका परीक्षा का लेवल कैसा रहता है, मतलब पेपर का लेवल किस प्रकार से रहता है उस पर भी आपका डिपेंड करेगा। तो अभी आपको इसके लिए प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है मेरे द्वारा, रीजनिंग प्रैक्टिस set video playlist के नाम से आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसमें सामान्य मानसिक योग्यता का आपका जो है प्रैक्टिस सेट अभी मैं छः प्रैक्टिस सेट करा चुका हूं, जिसमें आपको तीस नंबर के प्रश्न आते हैं, जिसके लिए आपको पता होगा डीएड की आप तैयारी कर रहे हैं फिर भी, बीएड की कर रहे हैं फिर भी, दोनों के लिए। तो तीस नंबर यदि आप इसमें ले लाते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा वेटेज माना जाएगा, इसके लिए आप बहुत ही अच्छे नंबर अटेम्प्ट कर पाओगे। साथ में यदि आपको हिंदी व इंग्लिश का भी चाहिए प्रैक्टिस सेट तो आप बताइएगा, उसका भी मैं प्रैक्टिस सेट लाने की पूरी कोशिश करूंगा। यदि आप कमेंट करेंगे तभी कोशिश किया जाएगा और चालू किया जाएगा प्रैक्टिस सेट लाने का, ठीक। तो इस बार देखिए, इस बार कितने अभ्यर्थियों का होगा, मान लीजिए डेढ़ लाख आपका, मतलब एक सौ पचास हज़ार आपका अभ्यर्थी जो इसमें फॉर्म भरे हैं, और सीटें कितनी हैं आपकी, चौदह हज़ार लगभग सीटें हैं, ठीक ना, चौदह हज़ार। तो आपका एक अभ्यर्थी जो है कितने अभ्यर्थियों को पार करना पड़ेगा, आपको एक सीट पाने के लिए कितने अभ्यर्थियों को पार करना पड़ेगा, तो आपका चौदह दहा में एक सौ चालीस, लगभग ग्यारह अभ्यर्थियों में एक सीट होगा, ठीक ना, ग्यारह अभ्यर्थियों में एक सीट होगा, क्योंकि डेढ़ लाख फॉर्म भराया गया है। तो पिछले बार कितने का कॉम्पिटिशन था आपका, चौदह चक्को छप्पन, लगभग साढ़े चार, ज़्यादा से ज़्यादा बोले तो पाँच अभ्यर्थी पर एक सीट था। इस बार ग्यारह अभ्यर्थी पर है, तो इस बार आपको मेहनत भी कड़ा करना पड़ेगा। तो इसको आप ध्यान दीजिएगा कि अच्छे से मेहनत कीजिए, क्योंकि इस बार आपका जो है कटअप थोड़ा सा इसमें बढ़ सकता है, क्योंकि अभ्यर्थी बहुत ज़्यादा हुए हैं। बाकी अब परीक्षा में कैसे उपस्थित होते हैं उस पर डिपेंड करेगा। तो यही सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देनी थी, और आप तैयारी भी करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको आप जाकर देख लीजिए। आपको अच्छा लगे तो आप लगातार मेरे पास प्रैक्टिस सेट भी आपका अपलोड मैं करूँगा, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यदि आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो, और साथ में नोटिफिकेशन जो है बेल आइकन उसको ऑन कर लीजिएगा। उसका फायदा ये होगा कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँगा नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा, जिससे आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे और जान पाएंगे कि मैं कब प्रैक्टिस सेट अपलोड कर रहा हूं, कब क्या अपलोड हो रहा है, ठीक है। सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। सारी जानकारियों का पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, आप वहाँ जाकर ज्वाइन हो सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। वीडियो यदि आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर हैं सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।